उनका मंदिर खुलने वाला है, मैं उन सब को, जोनों ने इसकी कोशिश की, कि उनका मंदिर बने, और वो तयार हो गया है, उनको मुबारक देता हूँ, साथ-साथ उनसे यह भी कहता हूँ, सबसे भारत के निवासियों से भी, कि भगवान राम सरफ हिंदों का राम नहीं है, वो सब दुनिया के लोगों का विश्व का राम है, उत्ते पस्तों को में लिखा हुआ है, तुसकी बात बहुत जरूरी है, कि भगवान राम का मंदिर खुलने वाला है, मैं उन सब को, जोनों ने इसकी कोशिश की, कि उनका अंदिर बने और वो तयार हो गया है, उनको मुबारक देता हूँ, साथ साथ उनसे यह भी कहता हूँ, सबसे भारत के निवासियों से भी, भगवान राम सरफ हिंदू का राम नहीं है, वो सब दुनिया के लोगों का विश्व का राम है, उनके पुस्तोकों में लिखा हुआ ह तो बशुक अराम है, उन्होंने भायचारे की, महबत की, एक दूसरे के साहिता की बात की है जिन्दी की, और कहा हर बार, कि जो नीचे गिरा हुआ है उसको उठाने की कुशिश करो, कभी यह नहीं कहा, उसका धरम क्या है, उसकी शकल क्या है, उसकी जबान क्या है, वो कहां से आता है बलकि एक युनिवर्सल मेसेज दी सब के लिए सारे विश्व के लिए एक साथ रहें तरक्टी करें और भाईचारे में रहें आज जब ये मंदर खुलने वाला है मैं सब भाई भेनों से कहना चाहता हूं उस भाईचारे वो कायम करिये तो आश्ता आश्ता हमारे व मिरमार हो रहा है यहां के लोग यह दर्शत गंड सब बहुत धन्यबाद दे रहें मोदी जी को अधिया बहुत सुन्दर है और आज यह एरपोर्ट देखा जाए चाहे सड़के देखी जाए चाहे अधिया के घार देखे जाए मोदी के राज में एक नाम राज आ गए पूरी अधिया आज की समय में राम मै हो गई ए हमारे प्रदान मंद्री जी एससौई प्रदान मंत्री जी के आने से यहां पर एक खुशी की लाँ रहा है राम का मंदिर खुलने वाला है मैं उन सब को जोनों ने इसकी कोशिश की कि उनका मंदिर बने और वो तयार हो गया है उनको मुबारक देता हूँ साथ-साथ उनसे यह भी कहता हूँ सबसे भारत के निवासियों से भी भग्मान राम सरफ हिंदों का राम नहीं है वो सब दुनिया के लोगों का विश्व का राम है उनके पुस्तोकों में लिखा हुआ है